देश का सबसे गंदा, सबसे रद्दी, सबसे झूठा जुमलेबाज प्रधानमंत्री है। जूते मारेंगे हम उनके मुंह पर। ये आप रिकॉर्ड कर लीजिए और मेरी तरफ से डालिए, मैं किसी से डरती नहीं हूँ। लेकिन वो जो आज महिला सुरक्षा के नाम पे जीरो धब्बा है मोदी जी। हिटलर मर गया और मोदी को छोड़ गया अपनी औलाद को। हिटलर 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 भी फेल है मोदी के आगे, हिटलर भी फेल। मोदी की तान, मोदी तानाशाह सरकार चला रहा है, गुंडागर्दी की सरकार है। तानाशाह, बहुत बड़ा तानाशाह है। अपनी बीवी जशोदा बहन की मंगलसूत्र की चिंता क्यों नहीं करी? सत्तर सालों में जो नहीं हुआ ना, वो मोदी ने कर दिखाया कि मणिपुर में महिलाओं को नग्न घुमा डाला। अगर ये महिलाओं की चिंता करता ना तो आज ये दिन ना देख रहे होते हम जो महिलाओं के साथ हुआ है। हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन करती हूँ कि इन्होंने बहुत काम कर लिया हमारे लिए, आप देश की जनता इनको आजादी दे, आराम दे और इनको रेस्ट करने दे। चार सौ को खाप सिर्फ ईवीएम के दम पर देख रहे हैं, ईवीएम के दम पर देख रहे हैं, जनता उनको कोई वोट नहीं देगी। देखिए लोग गालियां दे रहे हैं, लोग त्रस्त हैं, लोग मर रहे हैं महंगाई और भुखमरी से।
मोदी इस दौर के हिटलर नहीं फिरौन है। उनको ये लगता है वो कभी मरेंगे नहीं, हाड़ मास के वो भी बने, मरना उनका भी तय है। फिरौन है इस जात।
मैं सारी महिलाएं मिलकर कह रही हैं कि मोदी जी को माफी मांगनी चाहिए, मोदी जी को माफी मांगनी। क्यों बहनों, उनको सबसे पहले माफी मांगनी चाहिए, सजा हम देंगे ना।
को माफी मांगनी पड़ेगी। क्या ट्रेलर है, कपड़े उतारेंगे, क्या करेंगे ये औरतों के साथ?
जब इनके नेता किसानों के ऊपर गाड़ियां चलाते हैं तो क्या तब उन्हें मंगलसूत्र की याद नहीं आई? लेकिन इतने प्रचंड बहुमत के बाद अगर किसी देश का प्रधानमंत्री ये बात कह रहा है कि मंगलसूत्र खतरे में है, तो सबसे बड़ा फेलियर उस प्रधानमंत्री का खुद का।
अगली बार मंगलसूत्र की जब ये बात करें तो इनसे ये कहो कि पहले ये बताओ कि शेल कंपनी में बीस हजार करोड़ किसका है, इलेक्टोरल बॉन्ड में हफ्ता वसूली की कैसे, महंगाई पे कुछ बात कर लो, बात करो अग्निवीर पे कि कैसे हमारे युवाओं के भविष्य को तुम गर्त में डाल रहे हो।
अब की बार मोदी बिल्कुल पार, तड़ी पार।
जब भारत माता की बात होती है और भारत माता के अंग पे जो है गालवान वैली में तिब्बत में कब्जा कर रहा है, लदा, लगा, लद्दाख में आ रहा है चाइना, वो भी भारत माता के चरित्र के ऊपर ही वो आ रहा है। अगर माँ के ऊपर हमला होता है तो माँ के बेटे जो हैं वो नपुंसक कहलाते हैं। किस तरह के हैं नरेंद्र मोदी कि वो अभी तक चीन बोल नहीं पा रहे हैं। वो बात करते हैं औरतों की, हमें तो हम औरतों को वाकई उनसे सहानुभूति है कि किस तरह की बात करते हैं वो। वो दूसरों को शिखंडी कहा करते थे, कितने बड़े वो खुद हैं कि वो इतनी उनमें हिम्मत नहीं हो पा रही है कि उनके मुँह से चाइना निकले। वो बात करते हैं महंगाई की बात नहीं करते। उन्होंने तमाम योजनाएं महिलाओं के लिए लागू करी, वो बताते हैं उज्ज्वला करी, सुलभ शौचालय करे, टॉयलेट्स लेकर आए, उसके ऊपर वोट क्यों मांग रहे हैं?
अगर वोट उसके ऊपर मांग नहीं रहे हैं, मतलब वो सारी चीज़ें धरातल पे फेल हो चुकी हैं, सिर्फ कागज़ पे हुई हैं।
मंगलसूत्र पे वोट मिलेगा लेकिन
मंगलसूत्र पे वोट इसलिए मांग रहे हैं क्योंकि सिर्फ औरतों के गले में मंगलसूत्र दिखाई दे रहा है, जमीन पर शौचालय नहीं दिखाई दे रहा है, प्रधानमंत्री आवास नहीं दिखाई दे रहा है, मनरेगा का काम नहीं हो रहा है, लोगों के पास पैसे नहीं है, युवा बेरोजगार है। उत्तर प्रदेश में हमसे मैं आती हूँ, हाथरस में जिस तरह से लड़की को रातों रात जला दिया बलात्कार पीड़िता को, उन्नाव में जिस तरह से बलात्कार पीड़िता के साथ तकलीफें उठाई उसके परिवार ने, तो ये तमाम तरीके से जैसे ये ख़त्म करने का काम कर रहे हैं महिलाओं की अस्मिता को, उसके बाद इनके मुंह से मंगलसूत्र का नाम ही कैसे निकलता है? ये तो शर्म आनी चाहिए उनको ये कहते हुए। महिला बात नहीं निकलनी चाहिए।
करते हैं लेकिन मोदी जी महिलाओं का सम्मान बहुत करते हैं।
सम्मान वो बस इस्तेमाल करना जानते हैं, उनके लिए हर चीज़ तेज पत्ता है। जैसे कि अपने गुरु आडवाणी का इस्तेमाल करके, अडानी को इस्तेमाल करके फेंक दिया आडवाणी को, अटल बिहारी को इस्तेमाल करके फेंक दिया, वैसे ही महिला अस्मिता को इस्तेमाल करके फेंकना चाहते हैं। लेकिन इस देश की महिलाओं ने नींव रखी है,
आप कह रही हैं आप उत्तर प्रदेश से आती हैं, अमित शाह जी मोदी जी जब यूपी में रैली कर रहे हैं आजकल, कह रहे हैं महिलाएं पहले सर झुका के चलती थी, अब सर ऊपर करके चलती हैं।
छुपा के चलती है कि कहीं भाजपा के नेता की नज़र ना पड़ जाए, कहीं घर से उठा ना ले जाए, इसलिए अब महिलाएं वहां मुंह छुपा के चल रही हैं, घबरा के चल रही है कि किसी तरीके से सत्ता परिवर्तन हो। लेकिन यहाँ पे जो यूपी की भूमि है वो बेगम हजरत महल और झांसी की रानी की भूमि है, वहीं से ये उखाड़ के फेंके जाएंगे।
कोई बात नहीं, वो कह रहे दस साल है, टेलर है जो किया है मोदी ने, पिक्चर बाकी है।
हाँ, पिक्चर और बाकी है, अभी तो बची खुची जो इज्जत बाकी है महिलाओं की वो भी उछालनी है। मंगलसूत्र पे नजर पड़ी चुकी है, वो भी गिरवी रखवाने हैं। कोविड काल में महिलाओं ने अपने घर में अपने पतियों का इलाज कराने के लिए, अपने बच्चों का इलाज करवाने के लिए रख दिए थे। और उनसे ये पूछिए कि कोविड काल के बाद से अब तक आपकी क्या, आपने मेडिकल क्या प्रिपेयर्डनेस है, अगर दोबारा कुछ कोरोना जैसा आता है तो आपकी मेडिकल प्रिपेयर्डनेस क्या है? जीरो है। इस पे हाँ बनाए ना, दरभंगा के एम्स में मैं अभी इलाज करा के आ रही हूँ, अब उनको भेजेंगे दिमाग का इलाज कराने के लिए।
कह रहे हैं एम्स बनवा रहे हैं, तमाम बड़े बड़े अस्पताल।
दरभंगा जाना चाहिए उनको इलाज कराने के लिए। अभी एक और साउथ में भी है, हाँ वहाँ पे भी उनको अपना दिमाग का इलाज करने भेजना चाहिए। एक में मोदी चले जाएं, एक में अमित शाह चले जाएं, दोनों अपने दिमाग का इलाज कराएं।
हाँ,
मतलब कागज पे बन रहा है। एक एसजीपीजीआई है पूरे यूपी में, एक जिसपे बेड इनके विधायकों के बच्चों को नहीं मिलता है, बेचारे स्ट्रेचर पे दम तोड़ चुके हैं।
यूपी में बाबा तो न्याय कर रहे हैं,
बाबा अन्याय इस तरह से कर रहे हैं कि सिर्फ बुलडोजर चल रहा है और अब की यूपी की जनता उनके घर पे बुलडोजर चलवाने का इरादा कर चुकी है।
हाँ, यूपी से विदाई होगी मोदी जी की।
यूपी से विदाई होगी, बुरी तरह से विदाई होगी, यूपी से शुरुआत होगी और दिल्ली से ये उखाड़ फेंके जाएंगे।
ये सवाल ये पहले चरण में ही इस तरह की बौखलाहट कि देश का प्रधानमंत्री हिंदू मुसलमान पे उतारू,
अभी और गिरेंगे, अभी तो जैसे जैसे इनका वोट शेयर गिरेगा, इनकी भाषा का, इनकी राजनीति के स्तर का धर और धरातल में जाएगा। अभी आप ये तमाशा देखते जाइए, ये जब गिरे तो अगली बार मंगलसूत्र की जब ये बात करें तो इनसे ये कहो कि पहले ये बताओ कि शेल कंपनी में बीस हज़ार करोड़ किसका है, इलेक्टोरल बॉन्ड में हफ्ता वसूली की कैसे, महंगाई पे कुछ बात कर लो, बात करो अग्निवीर पे कि कैसे हमारे युवाओं के भविष्य को तुम गर्त में डाल रहे हो।
गिरते जा रहे हैं। वो कह रहे इलेक्टोरल बॉन्ड मोदी ने बनाया, मोदी को thank you बोलो, अगर ना बनाया होता तो कैसे पता चलता किसने मोदी को पैसा
सही बात है, नहीं बनाते तो हमें कैसे, वाकई मोदी जी धन्यवाद, अगर आप इलेक्टोरल बॉन्ड नहीं बनाते तो हमें पता नहीं चलता कि जो हफ्ता वसूली का आप लोग धंधा करते थे राजनीति में आने के टाइम शुरुआती दौर में 2002 से पहले, वही अब आप जो कर रहे हो वो कंटिन्यू कर रहे हो अपना बिजनेस। तब भी हफ्ता वसूली करते थे, आज भी कर रहे हो।
हाँ, लेकिन महिलाओं के सम्मान की बात मोदी जी करते थे, बोलते थे महिलाएं हमारे शासन में हवाई जहाज चला रही हैं, फाइटर जेट चला रही हैं, आर्मी में जा रही हैं, सेना में जा रही
इनको ज़्यादा पता है ना, स्नूप गेट के माहिर हैं, उन्हें तो ये भी पता है महिला कहाँ जाती है, क्या पहनती है, क्या करती है, किससे मिलती है, क्योंकि ये तो स्नूप गेट वाले हैं, है ना। तो ये स्नूप गेट वाले हैं ये।
हैं। कल प्रियंका जी का एक भाषण बयान सुन रहा था, मोदी जी ने, रिपोर्टर ने उनसे सवाल पूछा कि मोदी जी आप पे आरोप लगा रहे हैं कि प्रियंका गांधी जो है वो घूमने चली जाती है चुनाव के बाद, उन्होंने कहा अमित शाह से बोलिए थोड़ा जासूसी कम करें।
हाँ, क्योंकि वो स्नूप गेट वाले हैं। मुझे तो उस महिला का नाम भी पता है, जिस पुलिस वाले ने इस पूरे मामले को अनर्थ किया, कैसे उसको ख़त्म कर दिया, ये भी पता है। तो ये इनका पुराना धंधा है। और अगर आपको मेरी बातों पर यकीन नहीं हो तो इनकी पार्टी के एक बहुत दिग्गज नेता हैं कपिल कपिल मिश्रा, कपिल मिश्रा जी, उनका बयान सुन लीजिए। खड़े होकर उन्होंने विधानसभा में पूरा कच्चा चिट्ठा खोला था कि कैसे कैसे कमरे में जाते थे, कैसे कैसे कमरे से बाहर आते थे।
तमाम नेता बीजेपी में शामिल हो रहे हैं, अब की बार 400 पार हो रहा है।
हाँ, 400 पार हो रहा है, 400 पार गद्दार उनकी पार्टी में जाके 400 पार हो जाएंगे भले ही, लेकिन संसद में बुरी तरह से ये हारने वाले हैं।
महिलाओं ने मन बना लिया,
महिलाओं ने भी मन बना लिया है, युवाओं ने भी बना लिया है, बूढ़े ने भी बना लिया है, सबने।
कितना भी मंगलसूत्र रट लें, कितना भी झूठ बोले। मैनिफेस्टो पढ़ा आपने कांग्रेस का?
जी हाँ, बिल्कुल, क्यों नहीं पढ़ा।
कहीं उसमें दिखा आपको मंगलसूत्र?
मुझे ना मंगलसूत्र दिखा, ना मुसलमान दिखा, ना ईसाई दिखा, वहाँ पे सिर्फ गरीब की बात की। आप कह रहे हैं बच्चे जिनके ज़्यादा होते हैं उनको दे दिया जाएगा, गिनती करा लो पता चल जाएगा। ये खुद भी तो छह भाई बहनों के एक भाई हैं, इनकी अपनी माता ने छह बच्चे पैदा किए थे, उनमें से एक ये हैं।
हाँ,
तो बच्चे तो इनके यहाँ भी ज़्यादा है, गिनती करा लो पता चल जाएगा। ओबीसी बताते हैं ना, कम से कम अपने आप को।
नहीं अब तो गरीब, अब तो जाती नहीं है देश में।
हम तो कहते हैं ये फर्जी ओबीसी अपनी ही कौम की गिनती करवा ले, पता चल जाएगा कि कितने बेरोजगार हैं। ये बेरोजगार अगर आप गिनती क्यों नहीं करा रहे हो, पता चल जाएगा किसकी गिनती ज़्यादा है, उसको उसकी हिस्सेदारी दे दो।
आप भी मोदी का परिवार है, कहते हैं 140 करोड़ की जनता मेरा परिवार।
मैं नहीं हूँ, मैं तो भाई भारत माता का परिवार हूँ, मैं तो मोदी का मोदी का परिवार देख लीजिए, वहाँ घुमा लीजिए, वो है ना।
हाँ बोले,
ये है मोदी का असली परिवार। जितने करप्ट हैं, जितने महिला अपराध में हैं, महिला अपराध से ग्रस्त लोग जो है ना, वो है मोदी का असली परिवार। और जो आप बात कर रहे हैं ना 400 पार, ये बौखलाहट है पहले चरण की हार की। इनको पता है कि ये धरातल पे बुरी तरीके से ध्वस्त होने वाले हैं, इस वजह से इनका बुरा हाल है। और ये उल्ट फुल्ट भाषण देना, जुमलों की सरकार है, ये उल्ट फुल्ट भाषण दे के ही काम चलाते हैं। और ये जो बात कर रहे हैं ना 400 पार, मैं कह रही हूँ आज बैलेट पेपर से चुनाव करा कर देख लो, आप कहीं भी सौ पार हो जाओ ना तो नाम बदल देना, कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि जुमले की सरकार है।
कहाँ जुमला दे रहे हैं, आपका ख्याल रख रहे हैं, मंगलसूत्र का ख्याल रखने वाला प्रधानमंत्री देखा।
पंद्रह लाख का एक जुमला दिया।
ये बताइए, इतने सालों में महिलाओं के मंगलसूत्र की चिंता करने वाला प्रधानमंत्री,
भाई मैं तो कहती हूँ सबसे पहले अपनी बीवी जशोदा बहन की मंगलसूत्र की चिंता क्यों नहीं करी? सबसे पहले अगर इनको चिंता करनी चाहिए तो अपनी बीवी की करनी चाहिए थी, वो ये कर नहीं पाए। फिर इनको दे, जो देश के किसान हैं, जो खेतों में पसीना बहा रहे हैं, उनकी पत्नियों की मंगलसूत्र की चिंता करनी चाहिए थी। इस देश में जो हमारे शहीद जवान हैं, जो सरहद पे मर रहे हैं, उनकी पत्नियों के मंगलसूत्र की चिंता कर लेते। इन ये केवल और केवल मी एंड my self की राजनीति कर रहे हैं, इसके अलावा इनके पास कोई टॉपिक नहीं है। ये वही करते रहेंगे और धरातल पे जीरो थे, जीरो हैं, जीरो रहेंगे। महिला सुरक्षा में बिल्कुल विफल।
ये कह रहे हैं महिलाओं की सुरक्षा जितनी मोदी ने कर दी ना, कोई कर नहीं
जितने अरे सत्तर सालों में जो नहीं हुआ ना, वो मोदी ने कर दिखाया कि मणिपुर में महिलाओं को नग्न घुमा डाला। अगर ये महिलाओं की चिंता करता ना तो आज ये दिन ना देख रहे होते हम, जो महिलाओं के साथ हुआ है। रोजाना एक चार घंटों में अगर चार घंटे बीतते हैं ना तो दो रेप हो रहे हैं देश के अंदर, इससे भी ज्यादा की गिनती है।
अठारह घंटे अठारह घंटे आपके लिए काम करते हैं वो।
मैं कहती हूँ अगर ऐसा प्रधानमंत्री है ना कि 18 घंटे काम करता है, तो मैं देश की पूरी जनता से हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन करती हूँ कि इन्होंने बहुत काम कर लिया हमारे लिए, अब देश की जनता इनको आज़ादी दे, आराम दे और इनको रेस्ट करने दे। इतना काम करने वाला प्रधानमंत्री तो हमें नहीं चाहिए।
मोदी जी कह रहे हैं रेस्ट क्या, अगर मैं रेस्ट करने चला गया तो समझ लो अब मैं इस जीवन में दुनिया में नहीं हूं, मुझे जब तक मैं रहूंगा देश की सेवा करता रहूंगा।
वो जब चाहें तब जा सकते हैं।
देखिए ये इस पे मैं उनके लिए क्या कहूँ, मैं तो हाथ जोड़ के इस देश की जनता को बोलूंगी, मोदी जी को नहीं बोलना है, इस पूरी देश की जनता को कि जो 18-18 घंटे 24-24 घंटे काम करके थक रहा है ना, उसको हमको विश्राम देना चाहिए। अगर मोदी जी को विश्राम मिलेगा तो इस देश की उन्नति होगी।
झूठा प्रधानमंत्री,
देश का सबसे गंदा, सबसे रद्दी, सबसे झूठा जुमलेबाज प्रधानमंत्री है,
सबसे मेहनती प्रधानमंत्री,
भ्रष्टाचार से लिप्त प्रधानमंत्री, भ्रष्टाचारी इनके पास।
क्या भ्रष्टाचार किया बताइए?
अरे एक बात बताओ, मुद्दे की राजनीति है इनके पास? केवल और केवल गांधी परिवार के पीछे पड़ना, गलत बयानबाजी करना, ये ये वोट बट किसी देश के प्रधानमंत्री को सुना कि कि विपक्ष के बारे में हर समय बोलना, लेकिन इनके पास महंगाई के मुद्दे पे बोलने के लिए माँ नहीं है, न्याय के बारे में बोलने के लिए ना नहीं है, लेकिन इनके पास युवा जो बेरोजगार घूम रहा है उसको कहते हैं कि पकौड़े, और जब पकौड़े तलने की बात करी तो तेल का दाम तीन सौ रुपए कर रखा था। तो ये ये क्या करेंगे? ये ये मुद्दे से भटका रहे हैं देश को, ये देश को भटकाते आए हैं, भटका रहे हैं और भटकाते रहे।
मुद्दे से कांग्रेस का मैनिफेस्टो भटका रहा है, ये रहा कांग्रेस का मैनिफेस्टो, ये मुद्दे से भटका रहा है देश।
आपको अभी चैलेंज किया है, अभी आपको मेरी साथी ने चैलेंज किया है कि अगर इस मैनिफेस्टो में, ये मैनिफेस्टो राहुल गांधी जी ने भारत जोड़ो न्याय यात्रा और भारत जोड़ो यात्रा के दौरान एक एक जन, नारी, किसान, श्रमिक, युवा और हिस्सेदारी के लोगों से, जनता से बात करके उनकी डिमांड पे ये मैनिफेस्टो बनाया है। और राहुल गांधी जी ने अपनी ईमेल आईडी और अपना पूरा वो मेल आईडी का डाटा देते हुए पूरी जनता को सार्वजनिक ये बोला हुआ है कि अगर आपको इसमें कुछ भी कमी लगती है तो आप मुझे डायरेक्ट मेल कर सकते हैं। तो ये जनता की पसंद का मैनिफेस्टो है।
इसीलिए डर है।
मोदी जी को डर है क्योंकि वो इस बार जो है ना इंडिया अलायंस की सरकार बनने जा रही है और वो इस बार जो है सत्ता से बाहर का रास्ता देखेंगे।
400 का ख्वाब देख रहे हैं मोदी जी,
400 को खाब सिर्फ ईवीएम के दम पर देख रहे हैं, ईवीएम के दम पर देख रहे हैं। जनता उनको कोई वोट नहीं देगी। देखिए लोग गालियां दे रहे हैं, लोग त्रस्त हैं, लोग मर रहे हैं महंगाई और भुखमरी से, लोगों के पास खाने को नहीं है।
लेकिन मोदी जी कह रहे कांग्रेस के शासन में कितनी महंगाई थी, नारा था बहुत हुई महंगाई की बार, अब की बार मोदी सरकार, बहुत हुआ महिलाओं पे अत्याचार, अब की बार मोदी सरकार, आ गई मोदी सरकार।
ये जो मोदी सरकार है ना, बेटी पढ़ाओ और बेटी पटाओ का नारा बोलती है। बेटी पढ़ाओ के नारे से तो ये बिल्कुल साइड हो चुके हैं। और जहां आप बात कर रहे हैं कि जहां कांग्रेस की सरकार थी, अगर कांग्रेस की सरकार के राज में हमारी जहां आज भी सरकार है ना, वहां आज भी हमारा सिलेंडर 400 से 500 से ऊपर नहीं है। और हम राजस्थान की सरकार जब वहां से हम हम सत्ता में नहीं रहे, हमारी इनकी सरकार आते ही आज सिलेंडर 800 रुपये है, 900 रुपये था, 100 रुपये चुनाव से पहले कम करके उसको 800 दे दिया। महंगाई किसके राज में? कांग्रेस की जहां जहां सरकार है, जहां जहां सत्ता में हम, वहां वहां तो हमने पूरी अपनी स्टेट को सुविधा दे रखी है।
स्मृति ईरानी कहती थी तेरह रुपए किलो चीनी मिलेगी।
फटा हुआ ढोल है स्मृति ईरानी। एक एक औरत के नाम पे ना आ, ये भाषा बोलनी चाहिए कि नहीं, एक धब्बा है स्मृति ईरानी। महिलाओं, मणिपुर पे तो मां नहीं बोला गया, मणिपुर पे उसको महिलाएं याद नहीं आई, महिलाओं पे, महिलाओं की बाल विकास मंत्री के ऊपर लानत है मेरी तरफ से।
सवाल तो ये भी है कि अगर प्रधानमंत्री मोदी जी को महिलाओं के मंगलसूत्र की चिंता है तो उस महिला की चिंता उन्होंने क्यों नहीं की जो जिसको मणिपुर में नंगा करके घुमाया गया?
वही तो मैं आपको कह रही हूं कि मणिपुर पे उनका एक बयान, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किसी ने सुना? एक प्रदेश के प्रधान सेवक का क्या काम होता है? देश की जनता की सेवा करना। मैंने आपको क्या कहा, वो मी एंड my self की राजनीति करते हैं, मैं और मेरा। वो प्रधान सेवक सेवक सिर्फ अपने लिए। आपने देखा नहीं, भाजपा सरकार नहीं बोला जाता, मोदी सरकार बोला जाता है, क्योंकि मोदी सरकार ने सब पे दब, दबाव बना के दबदबा बना रखा है, मी एंड my self की राजनीति।
मोदी जी ऐसा तो नहीं सोच रहे कि ऐसे जुमले दे दो महिलाएं झांसी में आ जाएंगी, चार सौ पार हो जाएगा।
जूते मारेंगे हम उनके मुंह पर। ये आप रिकॉर्ड कर लीजिए और मेरी तरफ से डालिए, मैं किसी से डरती नहीं हूं। लेकिन वो जो आज महिला सुरक्षा के नाम पे जीरो धब्बा है मोदी जी,
अब की बार कितनी पार,
अब की बार कुछ नहीं पार, जीरो पर, सौ से ऊपर भी नहीं जाएंगे, आप देख लीजिएगा।
नारा दिया अब की बार तड़ी पार।
कोई तड़ी पार नहीं आने वाला। गुंडागर्दी की सरकार है, गुंडे और बदमाशों की सरकार है, जिनको किसी से कोई लेना देना नहीं है।
महिलाएं समझ गई मोदी जी झूठ बोल रहे हैं।
महिलाएं इनको, इनसे दुखी हैं। महिलाओं की पीड़ा, महिलाओं के अंदर एक दुख है, महिलाओं के अंदर एक तकलीफ है जो मोदी जी को नजर नहीं आई। अगर उन्होंने कार्य किया होता इस देश की महिलाओं के लिए तो जरूर बोलते हैं। उन्होंने इस देश की महिला, अरे चूल्हे का कहाँ सोचा उन्होंने। आज भी आप गांव-गांव जाकर देखिए, हम लोग सब गली गली घूम रहे हैं, घर घर जा रहे हैं और हमने देखा है कि आज भी लोग लकड़ी जलाकर उस पर रोटी बना रहे हैं। और ये दिल्ली की शकूर बस्ती में आप जाकर देख लीजिए, मैं खुद गई हूँ वहां पर, वहां पर लोग चूल्हा जला रहे हैं, उनके पास लकड़ी जलाकर आज भी वो खाना बना रहे हैं। और ऐसे ऐसा इलाका है जहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिलेगा।
ऐसा झूठा प्रधानमंत्री
नहीं, मैंने इससे, इससे गंदा, इससे झूठा, इससे बड़ा जुमलेबाज इंसान ही नहीं देखा।
पिक्चर देखिए अब की बार मोदी जी कह रहे हैं ये टेलर है दस साल, अब पिक्चर आएगी, देखिए पिक्चर
हम ये, ये नौबत नहीं आएगी इस बार, इनको उखाड़ फेंकेंगे हम, उखाड़ फेंकेंगे
उखाड़ बैठेंगे। हाँ,
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, मैं ये कहूँगी ना हिंदू खतरे में है ना मुस्लिम खतरे में है, सिर्फ मोदी सरकार, मोदी जी घबराए हुए हैं, बौखलाए हुए हैं, इसलिए कभी मंगलसूत्र की बात करते हैं, कभी किसी चीज़ की बात करते हैं। उनको पता है अब की बार मोदी बिल्कुल पार, तड़ी पार, चार सौ पार ना जीरो पार और तड़ी पार।
अब की बार चार सौ पार। हाँ, तो आपकी परवाह कर रहे हैं, आपके मंगलसूत्र की चिंता कर रहे हैं, आप मोदी जी की कर लो।
देखिए, मोदी जी ने अपनी पत्नी की जो मंगलसूत्र जो पहनाया था उसकी चिंता नहीं की और महिलाओं की चिंता कर रहे हैं। आज के टाइम में देखिए बेचारी महिलाओं कहीं कितने रेप हो रहे हैं, चाहे यूपी में है और मणिपुर में देखो, अब मेरी बहनों ने बताया मणिपुर में नंगा करके घुमाया महिलाओं को, तब उनका ध्यान नहीं गया, तब मंगलसूत्र कहाँ चला गया था। देखिए कुछ भी नहीं है, ये सब जुमलेबाजी है, बहाने हैं। उनको पता है अब की बार तुम पार हो, तुम बिल्कुल साफ हो, मोदी सरकार नहीं आने वाली, इसलिए
अब की बार सुपड़ा साफ, अब की बार मोदी सरकार का सुपड़ा साफ।
चोपड़ा साफ हो रहा है इसलिए डर गए हैं, इसलिए ये सब याद आ रहा है हिंदू मुसलमान मंगल।
इसीलिए ये कर रहे हैं कि हिंदू खतरे में, मुस्लिम खतरे में, कोई खतरे में नहीं है, उनकी कुर्सी खतरे में है।
रंग बांटने की
देश के प्रधान
इसलिए मोदी
राजनीति, रंग बांटने की राजनीति, हिंदू मुस्लिम की राजनीति, केवल दंगे भड़काने की राजनीति, देश को अब भाईचारे को खत्म करने की राजनीति, ये हिंदू मुस्लिम
प्रधानमंत्री से ऐसी उम्मीद करती है इस तरह की भाषा का?
भी नहीं। आप बताइए, आप बताइए, आप बताइए, क्या देश का प्रधानमंत्री आपस में एकजुट, हिंदू मुस्लिम भाई भाई आपस में है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है, भाई भाई, यही पढ़कर यही सीखकर हम लोग बड़े हुए और ये देश का विभाजन करने में इंटरेस्टेड हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
फौजिया राणा।
ये बताइए, मोदी जी तो हिंदू मुसलमान कर रहे हैं, आप महिला भी हैं, क्या कहेंगे?
क्या कह रही?
हिटलर मर गया और मोदी को छोड़ गया अपनी औलाद को।
तानाशाह है
हिटलर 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 भी फेल है मोदी के आगे, हिटलर भी फेल। मोदी की तान, मोदी तानाशाह सरकार चला रहा है, गुंडागर्दी की सरकार है, तानाशाह, बहुत बड़ा तानाशाह है।
तानाशाह तानाशाह मंगलसूत्र की चिंता कर रहा है, क्या दिक्कत है?
नहीं, अगर वो मंगलसूत्र की चिंता करता होता तो महिला खुशहाल होती, हर दिन जो है महिला जो है, बेटी जो है वो मर ना रही होती पल पल।
बोलिए आप क्या कह रही है? मोदी जी का जो बयान आया है मंगलसूत्र पे और संपत्ति बांटने,
बयान से पहले मेरा एक सवाल है मोदी जी से कि क्या वो एक विशेष वर्ग के प्राइम मिनिस्टर हैं? पूरे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं? हाँ, कोई हिंदुस्तान में सारे लोग रहते हैं, तो क्या हम हिंदुस्तान से, अपने मुल्क से, भारत से बाहर हैं कि जो उन्होंने कहा जो ज़्यादा बच्चे पैदा करता है वो घर घर जाके झांकते हैं? वैसे भी मोदी जी तो कहते हैं मैं कपड़ों से पहचानता हूँ। मुझे बहुत हैरत है, मुझे इतनी ज़्यादा हैरत है कि इतने गरिमामय पद पे देश का प्रधानमंत्री अपने वोट के लिए, अपनी पार्टी को बचाने के लिए वर्ग को, एक किसी एक विशेष वर्ग को पॉइंट आउट करते हैं और कहते हैं उस वर्ग को हम दे देंगे। उन्होंने अगर कांग्रेस की बात की है, जितने मुकदमे भारतीय जनता पार्टी के समय में महिलाओं पे लिखे गए, जितने अत्याचार हुए, वो कभी नहीं हुए। मोदी इस दौर के हिटलर नहीं, फिरौन है। उस, उनको ये लगता है वो कभी मरेंगे नहीं, हाड़ मास के वो भी बने, मरना उनका भी तय है।
फिरौन है।
फिरौन है इस ज़ात के, निहायत ही घटिया, निहायत बेकार, बड़बोलापन और इतनी ख़राब जहनीत है इनकी, इनके लोगों की जहनीत इतनी ख़राब है कि इन्होंने देश को, मुल्क को बांट दिया है, फिरका परस्ती फैला दी है।
ये कह रहे हैं इनके जहन में देश का विकास है, उसकी तरक्की की ये कामना करते हैं।
मंगलसूत्र बिक जाएंगे, अभी बताया ना इनका जो बयान है, जो देश बेच बट जाएंगे ना, और देश को जो बांटा, देश को जो बेचा, उसका उसका जवाब है।
बिक नहीं जाएंगे, बट जाएंगे।
धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर उसकी चिंता की, उसकी चिंता नहीं की। उनको एक जुमला लगाना था। वो सोचते हैं कि हम एक मंगलसूत्र का नाम लेंगे तो औरतें जो हैं वो इमोशनल, इमोशनल होती हैं, वो फ़ौरन उनको महसूस होगा कि नहीं भाई ये तो हमारे हक की बात कर रहे हैं।
मोदी जी ठीक बोल रहे हैं,
जबकि हकीकत बात यह है कि वो खुद एक औरत को वो संभाल नहीं पाए। हम इतनी औरतों की उनको चिंता हो रही है, हमें संभालने वाले हैं। और जो वो टारगेट कांग्रेस पार्टी को करते हैं, तो कांग्रेस पार्टी से, से बेहतर सत्तर साल में उन्होंने सच में सम्मान दिया। आपने आके दस साल में क्या हालत कर दी कि सड़कों पर बलात्कार होता है, और वो बलात्कारी अगर भारतीय जनता पार्टी में जाता है तो वो वॉशिंग पाउडर निरमा से धुल के साफ हो जाता है। आप आइए, आप दस रेप करके आइए, भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लीजिए, आप क्लीन चिट हैं, मशीन साफ है।
मशीन एकदम साफ कर देगी। तो अब की बार क्या साफ कर रहे हैं मोदी जी?
अब की बार तो मोदी जी खुद साफ हो रहे हैं, खुद साफ हो रहे हैं।
जा रहे हैं,
बिल्कुल जा रहे हैं। वो जो ये बौखलाहट है ना, मैं इस पे वो शेर कहना चाहूँगी कि इब्तदाई चुनाव है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। तो अब ये बिल्कुल गिरेंगे, इनके विचार, इनके बोल तो बहुत नीचे गिर ही चुके हैं, अब ये इनकी संख्या भी नीचे गिरने वाली।
अभी और नीचे गिरेंगे।